जय हिंद दोस्तों, आप सबका Sleepy Classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज है 18th April और आज हम चार एडिटोरियल्स डिस्कस करेंगे आज के डिस्कशन एनालिसिस में। तो दोस्तों आज चारों जो हमारे आर्टिकल्स हैं डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़पेपर्स में से रहेंगे। एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे इंडियन एक्सप्रेस में से, ये इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड है। एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे हिंदुस्तान टाइम्स में से, ये भी आईआर से रिलेटेड है। एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे क्योंकि प्रीलिम्स भी पास में है तो ये नई चीज़ है समझने के लिए, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी, ये बिजनेस लाइन में आया आज। और एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे हिंदू एक्सप्लेन्स में से बूस्टिंग वीट एक्सपोर्ट्स के बारे। दोस्तों शुरू करने से पहले एक ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देना चाहते हैं, वो ये है कि हमारा प्रीलिम्स के क्रैश कोर्स पे फ्लैट 50% ऑफ चल रहा है। अब देखिए छह हफ्ते रह गए हैं प्रीलिम्स को, ठीक है, ज़्यादा टाइम तो नहीं रहा। I am sure आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप अपनी टेस्ट सीरीज कहीं ना कहीं से लेके आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे, अपनी रिवीजन कर रहे होंगे। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, अगर आप हमारे प्रीलिम्स के क्रैश कोर्स को लेना चाहते हैं, जो कि मैं आपको एक बात बता दूं कि इसमें 16 महीनों का जो Current Affairs है, जनवरी 2021 से लेके अप्रैल 2022 तक का, बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस किया गया है और आपको इसमें वीडियो लेक्चर्स और पीडीएफ मिलेंगे। साथ के साथ ये तो चलो Current Affairs की बात है, साथ के साथ आपका जो स्टैटिक सिलेबस भी है, history, polity, environment, science and tech etcetera etcetera, वो भी आपको प्रोवाइडेड किया जाएगा। तो दोस्तों ये हमारा कूपन कोड है ऑफ 50। अगर इसके बारे में इन्फॉर्मेशन और लेना चाहते हैं तो इस दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए और इसके बारे में इन्फॉर्मेशन लेके इसमें एनरोल कीजिए। हैविंग सेड that, आज की चर्चा शुरू करते हैं। तो पहला आर्टिकल है fatal friendship, written by Raja Menon. देखिए अब यहाँ पे बात आती है कि चाइना के साथ जो दोस्ती है वो काफ़ी महंगी पड़ जाती है। चाइना की तो आदत है डेट ट्रैप डिप्लोमेसी की, है ना, यानी कि गरीब देशों को, लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज को ये कहना कि भी मैं आपका मसीहा हूँ, मैं आपका बड़ा भाई हूँ, कोई बात नहीं, आपको सड़कें बनानी है, आपको पोर्ट्स बनाने हैं, आपको रेलवेज बनाने हैं, आपको एयरपोर्ट्स बनाने हैं, तो मैं बैठा हूँ, आप टेंशन क्यों ले रहे हैं। अब ये जो इतनी महंगी पड़ती है चाइना के साथ दोस्ती, इसका जो नतीजा है हम अपने नेबरहुड में ही देख रहे हैं। श्रीलंका की हालत देख लीजिए, पाकिस्तान की हालत देख लीजिए, म्यांमार की हालत देख लीजिए। दो बातें यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग है समझने को। पहली बात तो ये है कि जिस नेबरहुड में हम रहते हैं वो अपने आप में बहुत वोलेटाइल है। एक तरफ पाकिस्तान, एक तरफ चाइना, न्यूक्लियर आर्म्ड है। और हमारे पूरे नेबरहुड में ये बहुत पेचीदा बात है कि कोई भी ऐसी कंट्री नहीं है जहाँ पे डेमोक्रेसी इतने लंबे समय के लिए स्टेबलाइज रह सके। हम चलो हमारा एक्सेप्शन है कि यहाँ पे देखिए डेमोक्रेसी में कमी पेशी हर किसी कंट्री में रहती है, लेकिन फिर भी हमारा एक्सेप्शन है कि from the last 75 to 80 years we have shown that stability. Myanmar में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में वो देखने को नहीं मिलता। अब यहाँ पे तीन साउथ एशियन कंट्रीज की कहानी है चाइना के साथ, एक तो म्यांमार है, एक श्रीलंका है और एक पाकिस्तान है। अब तीनों ही बहुत सफ़र कर रहे हैं। तो शुरू अगर म्यांमार से करें तो चलो म्यांमार में तो डेमोक्रेसी देखिए बहुत लंबे अरसे से नहीं आई। 2015 में नेशनल लीग ऑफ डेमोक्रेसी ने थोड़ा डेमोक्रेसी वहाँ पे स्टेबलाइज किया, लेकिन आज के अगर आज की हम बात करें पिछले एक साल से म्यांमार में भी मिलिट्री कू चल रहा है। बहुत सारे जो एनएलडी पार्टी के जो लीडर्स थे, जो बहुत पॉपुलिस्ट लीडर्स थे, उनको जेल में डाला हुआ है। सड़कों पे जो सिविल सोसाइटी एक्टिविस्ट हैं, जो प्रो डेमोक्रेसी जो वो जो लोग हैं जो चाहते हैं कि डेमोक्रेसी आचरण करे, मिलिट्री का रूल यहाँ पे ना रहे, उनको भी जेल में डाला हुआ है। और अब इंटरेस्टिंग सी बात देखने को ये भी मिल रही है कि चाइना की सरकार अब ज़्यादा नज़दीक आ रही है प्रो डेमोक्रेसी फोर्सेस के साथ, मिलिट्री से थोड़ा अपने आप को दूर कर रही है। लेकिन अगर हम बात करें म्यांमार की मिलिट्री और चाइना के रिश्ते की, तो वो जाता है पीछे 1988 में, ठीक है, तब से इनके रिश्ते बहुत नज़दीक होने शुरू हो गए थे। देखिए, दुनिया भर की सैंक्शंस म्यांमार पे लगाई जाती हैं, लेकिन चाइना हमेशा इस बात की गारंटी करता है म्यांमार को कि कोई बात नहीं, मैं आपके साथ खड़ा हूं कंधे से कंधा मिला के, ठीक है। 1989 में बीजिंग ने ट्रीटी साइन करी, treaty of trade and cooperation, which made China the only supporter of the illegitimate military government, ठीक है। Myanmar had a creditable human development index rating and diversified trade with the outside world. लेकिन अब सैंक्शंस लगने के बाद म्यांमार के पास वो फैसिलिटी, ये 1980s की हम बात करें तो म्यांमार के पास वो लग्जरी नहीं थी कि वो बाकी देशों के साथ भी ट्रेड कर सके, सैंक्शंस लगे हुए थे। लेकिन क्योंकि सोल सपोर्टर कौन था, सोल जो एक पार्टनर था, ट्रेडिंग पार्टनर था, वो चाइना था। उसके बाद और बहुत ज़्यादा कड़े से कड़े सैंक्शंस म्यांमार के ऊपर 2007 में लगाए गए। Now that made China virtually the only trading partner with Myanmar. अब अगर आज की हम बात करें तो आज के टाइम पे जो हम म्यांमार के टीक वुड की बात करें, that itself accounts for about 70% of Myanmar's exports to China. तो ये अच्छी बात नहीं है। अगर एक देश का सिर्फ एक ही ट्रेडिंग पार्टनर है, चाहे वो जितना मर्जी अमीर हो, जितना मर्जी ताकतवर हो, तो आप वल्नरेबल हैं। पाकिस्तान की दोस्ती की बात करें चाइना के साथ, नवाज शरीफ पहले चलो प्राइम मिनिस्टर थे, बहुत बार कहते थे कि हमारी जो दोस्ती है चाइना के साथ that is higher than the mountains and deeper than the oceans. लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है, पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ 1947 में, राइट, तो पाकिस्तान को एक बहुत प्रोग्रेसिव कंट्री माना जाता था। ये बात आपको सुन के भी थोड़ा बड़ा फनी लगेगा, बट येस, पाकिस्तान को एक बहुत प्रोग्रेसिव कंट्री माना जाता था। और साउथ कोरिया से, साउथ कोरिया से लोग आके पाकिस्तान के इकोनॉमिक मॉडल को स्टडी करते थे। देखिए, हम अगर इंडिया की बात करें तो हमने जो सोशलिज्म मॉडल फॉलो किया, नेहरूवियन सोशलिज्म मॉडल फॉलो किया, नेहरू जी बहुत बड़े फैन थे यूएसएसआर के। पाकिस्तान में इतना कोई प्रेशर नहीं था सोशलिज्म का, सोशल वेलफेयर का। इनफैक्ट पाकिस्तान की जितनी भी पॉलिसीज है ना 1947 के बाद, अगर हम इंटरनल और एक्सटर्नल पॉलिसीज दोनों की बात करें, that has been indexed by Pakistan relation with India. अब इंटरनेशनली पाकिस्तान को बहुत सपोर्ट मिलती रही from time to time, America से भी और चाइना से भी। पहला जो अग्रीमेंट था इकोनॉमिक कोऑपरेशन का चाइना के साथ वो 1963 में था, इमीडिएटली जब 1962 की लड़ाई इंडिया चाइना की हुई थी, जब इंडिया हारा था, ठीक है। नाउ अब ये देखिए, आर्मी के इंटरफेरेंस भी पॉलिटिकल अफेयर्स में बहुत रह चुकी है, 1950 से हम देखते आ रहे हैं, ठीक है। और जैसे अभी मैंने बोला कि जो पाकिस्तान की पॉलिसीज हैं वो किसके फोकस होती है, किसके सेंट्रिक होती है, इंडिया सेंट्रिक होती हैं। अब बात करें ग्रोइंग रेडिकलाइजेशन की, तो लेट 1970s में जब सोवियट्स ने इन्वेड किया अफगानिस्तान में, तो अमेरिका की कोशिश थी कि कैसे सोवियट्स को हराया जा सकता है, कैसे सोवियट्स को रिट्रीट करवाया जा सकता है अफगानिस्तान से। तब उस टाइम पे जनरल जियाउल हक पाकिस्तान के हेड थे।
तो यूएसए ने बहुत कोशिश करी, एज अ रिजल्ट ये जो तालिबान है, तालिबान चलो आज तो अमेरिका ने अपने आप को विड्रॉ कर लिया, तालिबान 2.0 आ गया, लेकिन तालिबान की स्थापना कब हुई थी? तालिबान की स्थापना करने वाला कौन था? यूएस था। पाकिस्तान की आईएसआई ने तालिबान की स्थापना करी with the help of US dollars. ठीक है, पर्पस क्या था कि कैसे रशियंस को हराया जा सकता है, सोवियत्स को कैसे रिट्रीट करवाया जा सकता है। और उसके बाद जब 2001 में जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर अटैक हुए, जब अमेरिका ने वॉर अगेंस्ट टेरर लॉन्च किया, तो पाकिस्तान ने, अ, अमेरिका ने पाकिस्तान को और तालिबान दोनों को डंप कर दिया। अब 2012 में एक और टर्निंग पॉइंट पाकिस्तान में आता है, वो ये है पाकिस्तान चाइना के साथ सीपेक अग्रीमेंट साइन करता है, China Pakistan economic corridor. Pakistan बहुत बड़ी बड़ी बात बोलता है कि जी हम भी यहाँ पे टेररिज्म से बहुत तंग आए हुए हैं, हम भी यहाँ पे कोशिश करेंगे कि जो भी एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स हैं, जो भी टेरर ग्रुप्स हैं पाकिस्तान में, कैसे हम उनके अगेंस्ट एक एक्शन ले सकें और कैसे हम चाइना के साथ अपनी इको-, चाइना की हेल्प के थ्रू कैसे अपनी इकॉनमी को और बूस्ट अप कर सकते हैं। नाउ आईएमएफ ने बहुत वार्न किया था कि ये प्रोजेक्ट आप चाइना के साथ मत साइन करिए, ठीक है। In what proved eventually to be a classic debt trap, the Chinese investments went. अब पाकिस्तान के जो लीडर्स थे उनको बहुत फितूर चढ़ गया, ठीक है, अ, उनके ये बात सिर पे चढ़ गई कि भाई हम हमारे साथ चाइना हमारे साथ खड़ा हुआ है, इतना एम्बिशियस प्रोजेक्ट है, इतने लाखों करोड़ रुपए लगाए जा रहे हैं चा-, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में। लेकिन आईएमएफ ने बोला कि ये जो आपने, आईएमएफ ने बार बार बोला, देखिए आज भी पाकिस्तान की इकोनॉमी, चलो आज शहबाज शरीफ वहां पे प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं, लेकिन कोई बहुत अच्छी सिचुएशन में नहीं है पाकिस्तान की इकोनॉमी। पैंडेमिक से पहले भी कोई बहुत अच्छी सिचुएशन नहीं थी पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर, बहुत बड़ा लोन है पाकिस्तान के ऊपर, ठीक है। तो ये तो चाइना का एक बहाना होता है कि जी इतने मैं बिलियन डॉलर्स आपको दे रहा हूँ, इतने पैसे आपके मैं यहाँ पे इन्वेस्ट करूंगा, ये करूंगा, लेकिन there is no free lunch. China ये फ्री में नहीं दे रहा, ठीक है, चाइना इंटरेस्ट के साथ ये पैसे वापस लेता है। As a conservative IMF estimate put it, Pakistan's poor management of the economy and reckless borrowing has put its immediate financial needs, 2022 की बात हो रही है, एट 51 बिलियन डॉलर्स। श्रीलंका की बात करें, आज के टाइम पे श्रीलंका की भी हालत कैसी है, न्यूज़पेपर्स में आता रहता है श्रीलंका के इकोनॉमिक क्राइसिस के बारे, लोग सड़कों पे आके आक्रोश दिखा रहे हैं प्रेसिडेंट के अगेंस्ट, श्रीलंका की पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट के अगेंस्ट, ठीक है। अ, इन्फ्लेशन बहुत हाई है, उनकी करेंसी बहुत बुरी तरह से डिप्रिशिएट कर चुकी है, बहुत ज़रूरत है उनको पैसों की, इंडिया से भी बहुत मदद मांग रहा है श्रीलंका। लेकिन श्रीलंका की बात करें, वहां पे टूरिज्म बहुत अच्छा था। Sri Lanka was blessed with human development indices next only to Japan, right. It is a largely Buddhist, uh, people country, right, and they have lapped up. और श्रीलंका की जो सोशल वेलफेयर पॉलिसीज थी, अगर हम फ्री एजुकेशन की बात करें, अच्छी हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ की बात करें, बहुत शानदार थी, बहुत उम्दा थी। लेकिन जो राजापक्सा भाई हैं, महिंदा राजपक्सा की बात करें, गोताबाया राजपक्सा की बात करें, इनकी मोहम्मद बिन तुगलक टाइप जो पॉलिसीज़ हैं ये श्रीलंका को डुबा चुकी हैं, ठीक है। Against all the economic surveys and advice, यहाँ पे जो यहाँ पे बात आती है, महिंद्रा राजपक्सा ने जो हम्बनतोता पोर्ट का जो लीज प्रोजेक्ट था, जो 99 इयर्स के लिए चाइना को दिया था, ये बहुत इल एडवाइस था। बहुत सारे इकोनॉमिक सर्वेस और बहुत सारे इकोनॉमिस्ट श्रीलंकन बेस्ड जो थे, उन्होंने मना किया था इतने लंबे अरसे के लिए 99 इयर्स के लिए आप हम्बनतोटा पोर्ट जो है चाइना को मत दीजिए, ठीक है, बेशक वो जितनी मर्जी वहां पे डेवलपमेंट करना चाहते हो। आज के टाइम पे अगर हम बात करें, देखिए फ्रॉम 2012 टू 2016, देखिए अब अगेन ये वल्नरेबिलिटी की बात है, मैं बार बार कह रहा हूं, चाहे आप जितने मर्जी ताकतवर हैं, जितना मर्जी आपके पास पैसा है, लेकिन अगर आपका ट्रेडिंग पार्टनर सिर्फ एक ही देश है तो वो देश बहुत वल्नरेबल है, तो वो म्यांमार हो, श्रीलंका हो, पाकिस्तान हो। तो अब ये तीनों देशों का एक इकलौता पार्ट, एक, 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 इकलौता जो पार्टनर था वो कौन था? सिर्फ China. From 2012 to 2016, China accounted for 30% of all the FDI to Sri Lanka, only China. देखिए डाइवर्सिफिकेशन बहुत जरूरी है ना, हमारे मल्टीपल एफडीआई पार्टनर्स हो, है ना, एक ही पार्टनर से तो बात नहीं बनने वाली है। Today, China is funding 50 projects in the country, which involves more than 1 billion dollars. China के जो लोन है वो साढ़े छः प्रतिशत इंटरेस्ट रेट पे है, और अगर हम बात करें एडीबी की तो वो ढाई प्रतिशत पे मिलते हैं, ठीक है। एशियन डेवलपमेंट बैंक की अगर हम बात करें तो देखिए ज़मीन आसमान का फ़र्क है। तो चाइना फ्री में पैसे नहीं बांट रहा, इतने सारे जो पोर्ट डेवलपमेंट कर रहा है, जो सी पैक बना रहा है, या सी मैक की भी अगर बात करें, म्यांमार जैसे चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है, वैसे म्यांमार में चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर भी है। So there is no such thing called as free lunch. तो चाइना की दोस्ती क्लियरली इन तीनों देशों को बहुत महंगी पड़ी है, ठीक है। देखिए Sri Lankan economy is in complete meltdown आज के टाइम पे। China holds the largest amount of Sri Lankan debt. अब इनकी दोस्ती कहाँ गई, ठीक है। अब जब जरूरत है श्रीलंका को बेल आउट की, तो अब, अब चाइना यहाँ पे क्या कर रहा है? उसके जो मेन सोर्सेज ऑफ रेवेन्यू है श्रीलंका के, टूरिज्म और remittances, they have dried up and the government is in a crisis, ठीक है। Now recourse to availing Chinese money by all these three countries, that had, this is not, I mean obviously that had costed these three countries. And जो दोस्ती थी चाइना के साथ कि भी चाइना बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट हमारी कंट्री में करेगा, जॉब क्रिएशन होगा, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज बिल्टअप होगी, क्लियरली ये सब जो चाइना की जो पॉलिसीज थी, this has been inducing all these leaders to take bad economic decisions, ill advised economic decisions. चलिए दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक और इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहते हैं, तो आप अपने खुद का बंडल क्रिएट कर सकते हैं अपने Individual Courses का। अब देखिए दोस्तों, बहुत सारे कोर्सेज हैं, geography, history, polity, economy, IR, social issues, ethics, environment, internal security, ethics, etcetera etcetera. तो इन सब कोर्सेज में से देखिए, अगर आपको लगता है कि जी मेरी इकोनॉमी थोड़ी वीक है, अगर आपको लगता है कि साइंस एंड टेक मेरी थोड़ी वीक है, है ना, हालांकि देखिए हम अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत अच्छे रिसोर्सेज आपको प्रोवाइड करते हैं, हाई क्वालिटी रिसोर्सेज हमारे होते हैं, लेकिन अगर आपको फिर भी लगता है कि आपको स्पेसिफिकली साइंस में थोड़ी अपग्रेडेशन करनी है, साइंस में थोड़ी और आपने, आपने अपने नोट्स में और वैल्यू क्रिएशन करनी है, हिस्ट्री में, ज्योग्राफी में, तो आप अपने Individual Courses भी ले सकते हैं। ये जो कोर्सेज आपको प्रोवाइडेड रहेंगे पर सब्जेक्ट सिक्स थाउजेंड रुपीज़ है, राइट। और यहाँ पे जो आपको कोर्सेज प्रोवाइड किए जाएंगे, जो कंटेंट आपको मिलेगा, ये आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों के सिलेबस को ओरिएंटेड रहेगा। डेली क्विजेज रहेंगे और साथ के साथ हर एक सब्जेक्ट में आपको मंथली Current Affairs भी मिलेंगे। तो अगर आप इस, इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और इसमें एनरोल कर सकते हैं।
चलिए अगला आर्टिकल, तो क्या समय आ चुका है कि इंडिया को अपनी पाकिस्तान की जो पॉलिसी है उसको रिकैलिब्रेट करना चाहिए, थोड़ा थिंक ओवर थिंक करना चाहिए, थोड़ा सा रीस्ट्रेटेजाइज करना चाहिए। देखिए अब there is a change of guard in Pakistan, तो अब अगर हम अपनी इकोनॉमिक पॉलिसी की बात करें, स्ट्रेटेजिक पॉलिसी की बात करें या डिप्लोमेटिक पॉलिसी की बात करें, क्या अब समय आ चुका है कि हम थोड़ा सा अपने आप को रीओरिएंट करें, है ना। देखिए अब शहबाज शरीफ तो बहुत कह रहे हैं कि जी मैं इंडिया के साथ अच्छे रिश्ते चाहता हूँ, लेकिन उनकी फिर बात वहाँ पे कश्मीर में आ, कश्मीर में आके अटक जाती है। हर एक पाकिस्तान के लीडर की बात कश्मीर में आके अटक जाती है। और हमको ये भी पता है कि पाकिस्तान में जो मर्जी सिविलियन लीडर हो, चाहे इमरान खान हो, चाहे शहबाज शरीफ हो, चाहे उससे पहले हो, who calls the shot, army calls the shot. कई बार हमको ये दुविधा रही है, प्रॉब्लम रही है कि पाकिस्तान में अगर हम इंगेज करें किसके साथ करें, सिविलियन लीडर के साथ कि मिलिट्री के साथ, ये समझ नहीं आता। ठीक है, देखिए इकोनॉमिकली यहाँ पे बात ये करेगी, India should ensure a quick stop to Pakistan continuing exploitation of preferential trade benefits from the world. तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे बात करी गई है, पाकिस्तान बहुत सारा कंसेशन ट्रेड और टैक्स बेनिफिट अचीव करता है यूरोपियन यूनियन के स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस से, जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस से। ठीक है, अब देखिए India has been unable to leverage. देखिए हमको पता है कि पाकिस्तान बहुत सारा टेररिज्म भी एक्सपोर्ट करता है, ठीक है, लेकिन ये जो स्कीम है जीएसपी, तो जीएसपी के बारे में अगर आपको मैं थोड़ा सा बताऊं, यूरोपियन यूनियन का जीएसपी जो प्रोग्राम है, तो generalise scheme of preference is a set of EU rules allowing exporters from developing countries. तो पाकिस्तान एक डेवलपिंग कंट्री है कि they can pay less और no duties on their exports to the European Union. ठीक है, अब ये जो, अ, European Union export help desk है, this provides the necessary resources to check कौन से स्पेसिफिक प्रोडक्ट्स हैं जो कि बेनिफिट किए जा सकते हैं जीएसपी के अंडर। ठीक है, जो न्यू प्रेफरेंसेस हैं दे अप्लाई फ्रॉम जनवरी 2014। तो ऑब्जेक्टिव क्या है यूरोपियन यूनियन के न्यू जीएसपी के, कि कैसे जो कंट्रीज हैं, जो लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज हैं, who are in more need of trade preferences, कैसे उनको हेल्प किया जा सकता है, कैसे उनकी इकोनॉमीज को और बूस्ट किया जा सकता है, राइट। लेकिन पाकिस्तान इस बात का बहुत फायदा उठा रही है, राइट। तो इंडिया इस बात का लेवरेज नहीं उठा पा रही बिकॉज पाकिस्तान का जो स्टैब्लिश स्टेटस है as a global exporter of terrorism, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत सारे देश हैं पाकिस्तान के साथ लिबरली ट्रेड कर रहे हैं। और साथ में ये बात भी इस आर्टिकल में सजेस्ट करेगी कि इंडिया को अपने एफर्ट्स को फिर से रीडबल करना चाहिए। देखिए हम चाहेंगे कि पाकिस्तान स्टेबल रहे। देखिए अब शहबाज शरीफ जरूर कह रहे हैं कि हम इंडिया के साथ अच्छे रिलेशन चाहते हैं, लेकिन उनसे पहले भी इमरान खान ने भी बहुत बड़ी बड़ी बातें कही थी। तो यहाँ पे बात आती है ट्रस्ट बट वेरीफाई। ठीक है, हम चाहेंगे अच्छे रिश्ते हों, लेकिन अब इस बात की गारंटी क्या है कि पाकिस्तान अपनी कही गई बात पे खड़ा उतरेगा। ठीक है, इस करके हमको अभी भी कोशिश करनी चाहिए कि कैसे हम पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर बना सकते हैं और कैसे ग्लोबल प्रेशर भी पाकिस्तान के टुवर्ड्स ओरिएंटेड रह सकता है। तो अभी भी आपको पता है Pakistan financial action task force के ग्रे लिस्ट में है। मोस्ट लाइकली 2023 तक पाकिस्तान ने कमिट करा है कि जो भी कंडीशंस एफएटीएफ ने बोली हैं तो वो कंडीशंस मीट करके हम 2023 तक ग्रे लिस्ट से बाहर आ जाएंगे। लेकिन हमको प्रेशर फिर भी बना के रखना बहुत जरूरी है, राइट, बिकॉज हमको पता है कि बहुत सारे जो, जो टेरर ग्रुप्स हैं, ठीक है, बहुत सारी मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज़ है, इलिसिट ड्रग ट्रेड है जो पाकिस्तान से होता है, पाकिस्तान इस बात को कंट्रोल नहीं कर पा रहा। तो हमको नेवरदलेस कोशिश करनी चाहिए कि कैसे पाकिस्तान अभी भी ग्रे लिस्ट में बना रहे, right, that will keep a check on Pakistan.
India should also engage more aggressively with countries like the Gulf nations, America and the IMF. Why? Because ये वो तीनों एंटिटीज हैं जहाँ पे पाकिस्तान विद अ बेगिंग बाउल जाता है जब पाकिस्तान को ज़रूरत चाहिए होती है, जब पाकिस्तान को बेल आउट चाहिए होते हैं। तो हमारे रिश्ते इन तीनों एंटिटीज के साथ अच्छे होने बहुत ज़रूरी हैं। चलिए अगर हम बात करें स्ट्रेटेजिक फ्रंट की, देखिए अब देखिए बहुत सारी ऐसी कम्युनिटीज़ हैं पाकिस्तान में, पश्तून्स हैं, बलोच हैं, सिंधीज़ हैं, जो कि वहाँ पे बहुत ह्यूमन राइट वायलेशन सफ़र कर रहे हैं। ठीक है, अक्सर पाकिस्तान की आईएसआई कहती है कि रॉ का हाथ है यहाँ पे पाकिस्तान में इंटरनल, अ, एक डिस्टेबलाइजेशन करने का। तो कौन सा पाकिस्तान का आईएसआई हमारे यहाँ पे नक्सल्स को सपोर्ट नहीं करता, कौन सा पाकिस्तान का आईएसआई यहाँ पे माओइस्ट को सपोर्ट नहीं करता? बिल्कुल करते हैं वो। ठीक है, तो अगर हम अपनी स्ट्रेटेजिक एंगेजमेंट बलूच के साथ, सिंधीज के साथ या पश्तून्स के साथ बढ़ाते हैं तो उन्हीं के फायदा होगा इसमें। ठीक है, हम इंडिया का भी फायदा है। Now India should have a separate strategy for every dissident group. Dissident group यानी कि पश्तून, सिंधीज, बलूच एटसेट्रा। और इंडिया अगर कोशिश कर सकता है कि कैसे हम ग्लोबली सपोर्ट कर सकते हैं, बहुत सारे सिंधीज हैं जो ग्लोबली स्प्रेड आउट हैं, बहुत सारे पश्तून्स हैं, बलोच हैं जो बहुत ग्लोबली स्प्रेड आउट हैं, इनकी कम्युनिटीज़, इनका डायस्पोरा बहुत डिफरेंट कंट्रीज़ में है, यूके में है, यूएसए में है, कैसे हम अपनी आउटरीच उनके साथ और बढ़ा सकते हैं। स्ट्रेटेजिक फ्रंट की यहाँ पे बात करी गई है, इससे पाकिस्तान प्रेशराइज रहेगा। और अफगानिस्तान की हम बात करें, देखिए दोस्तों हमारी बहुत लंबे अरसे से कोशिश रही कि अफगानिस्तान में हम रेलेवेंट रहे, हमारी प्रेजेंस वहाँ पे बनी रहे। पाकिस्तान और चाइना डेफिनेटली नहीं चाहते कि हम एक रेलेवेंट एक्टर रहें अफगानिस्तान में। अभी 2021 के एंड में हमने एक रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग कंडक्ट किया था, जहाँ पे जो अफगानिस्तान के जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं, प्राइमरली जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं, तो हमने ये भी पढ़ा था टुवर्ड्स द एंड ऑफ 2021 हमारी जो आउटरीच था towards the Central Asian countries, because they are also important stakeholders when it comes to peace process in Afghanistan. तो हमारी इंगेजमेंट उनके साथ बहुत अच्छी रही थी। तो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ने इन्वाइट किया था, जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अफगानिस्तान के नेबरिंग कंट्रीज के हैं। तो इस तरह के जो रीजनल डायलॉग्स हैं हमको और ज़्यादा पीरियोडिकली करने चाहिए ताकि हम रेलेवेंट एक एक्टर बन सकें वहाँ पे, अ, अफगानिस्तान में, because Taliban also clearly wants to distance itself from Pakistan. Taliban बार बार ये बात कह चुका है कि हम अपनी जो पॉलिसीज हैं वो इंडिपेंडेंट ऑफ आईएसआई रखना चाहते हैं, इंडिपेंडेंट ऑफ पाकिस्तान रखना चाहते हैं, that we don't want to be looked as a proxy of Pakistan. Diplomatic recalibration की बात करें, एक सबसे बड़ी बेवकूफ़ी जो इमरान खान ने करी थी वो ये थी, जो पाकिस्तान के एज ओल्ड टाइज थे विद द गल्फ मोनार्कीज, ठीक है, ये बहुत खराब हो गए थे। सो इमरान खान ने क्या किया, इमरान खान ने डिफाई किया सऊदी अलायंस को, ठीक है, he wanted to create an anti Saudi alliance by aligning with countries like Turkey, Malaysia, Qatar, ठीक है। तो डेफिनेटली इससे क्या हुआ, जो सऊदी लेड ब्लॉक था, जो गल्फ मोनार्कीज थी, they started becoming more close, more close towards India. अब ये इंडियन गवर्नमेंट की स्मार्टनेस या इंडियन फॉरेन पॉलिसी की स्मार्टनेस यहाँ पे नहीं थी, यहाँ पे पाकिस्तान की बेवकूफ़ी थी which brought the Saudi led bloc more close to India. लेकिन अभी यहाँ पे बात करी गई है that how can we seize the moment. Carpe diem की बात करते हैं, कार्पे डाइम यानी कि सीजिंग द मोमेंट, कि कैसे इस प्रेजेंट मोमेंट का हम लेवरेज उठा सकते हैं। अभी भी जो सऊदी लेड ब्लॉक है वो अभी भी इंडिया के ज़्यादा क्लोज है, अभी भी पाकिस्तान के क्लोज नहीं है, अभी भी वो प्रायोरिटी अब इंडिया को दे रहा है। तो कैसे इस बात को हम और लेवरेज कर सकते हैं, कैसे इस मोमेंट को हम सीज कर सकते हैं, राइट। आने वाले समय में अब चलो शहबाज शरीफ अपनी policy towards the Saudi led bloc change करें, क्या हो वो हमको नहीं पता, लेकिन अभी के टाइम पे उनके लिए सऊदी अलायंस के लिए हम प्रायोरिटी नंबर वन है।
Right. India must also emphasize कि कैसे हम ये जो रीजनल ग्रुपिंग्स हैं, जो रीजनल ग्रुपिंग्स है, बिम्स्टेक हो, बीबीआईएन हो या सार्क भी हो, बिकॉज सार्क बहुत लंबे अरसे से, देखिए पिछले इतने सालों से सार्क में कोई मीटिंग नहीं हुई है। सार्क को बहुत इरेलीवेंट ब्लॉक माना जाता है बिकॉज सार्क में इंडिया पाकिस्तान के डिस्प्यूट के चलते, इंडिया पाकिस्तान के मुद्दों के चलते सार्क एज अ ब्लॉक जो कि बहुत प्रॉमिसिंग था, 1985 में बनाया गया था, लेकिन अब ये हाईजैक्ट हो चुका है पूरा का पूरा ब्लॉक। तो कैसे हम इसमें और विगर डाल सकते हैं और एनर्जी डाल सकते हैं, कैसे हम कोशिश कर सकते हैं कि रीजनल ग्रुपिंग्स के थ्रू हम पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर बना सकें और पाकिस्तान को आइसोलेट कर सकें, राइट। यहाँ पे एक और प्रपोजल दिया गया इस आर्टिकल में कि as a nation with the world's, देखिए जितने मुस्लिम पॉपुलेशन इंडिया में है उतनी मुस्लिम पॉपुलेशन पाकिस्तान में भी नहीं होगी, तो ऑल द, ऑल द मोर यहाँ पे सजेशन दिया गया कि it is very much legitimate, legitimate अगर हम भी ऑर्गेनाइजेशन फॉर इस्लामिक कोऑपरेशन संगठन का अगर हम हिस्सा बन सकें। और यहाँ पे अगर हमको मौका मिलेगा ओआईसी में, India can become a leader among the Muslim nations and it can also let Pakistan look like a lame duck and a pretender. चलिए दोस्तों अगला article, standing deposit facility a policy milestone. तो क्विक इसमें फैक्चुअल बातें हम डिस्कस करेंगे, इसमें एनालिटिकल बातें नहीं बट फैक्चुअल बातें, क्योंकि प्रीलिम्स पास में है, इस करके ये इकोनॉमिक्स रिलेटेड एक टॉपिक है जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। एसडीएफ, राइट, ये एक नया टूल है जो कि रिसेंटली अभी, अ, जो पहली जो मंथली, अ, मन-, जो biennially, uh, monetary policy meeting for the fiscal year 2023 में अनाउंस किया गया था, ठीक है। अब ये जो टूल है, देखिए इनोवेटिव बातें हैं, मॉनेटरी पॉलिसी में जितनी इनोवेशन आ सके, जितने इनोवेटिव टूल हम निकाल सकें, जितने इनोवेटिव टूल्स आरबीआई निकालेगा, how to absorb excess liquidity, how to control inflation, वो ज़्यादा अच्छी बात है। तो ये जो टूल निकाला गया है by the central bank, this can absorb the excess liquidity from the commercial bank which is currently at, which is currently hovering at around about 8.5 lakh crore, ठीक है। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है कि this can be done without the need of giving any collaterals. So collaterals in the form of government securities देने की जरूरत नहीं है आरबीआई को टुवर्ड्स द कमर्शियल बैंक्स। 2018 में सेक्शन 17 ऑफ द आरबीआई एक्ट को अमेंड किया गया था, which empowered the reserve bank to introduce this particular tool, the standing deposit facility. और ये जो बाइंडिंग कोलेटरल कंस्ट्रेंट की बात आती है जो आरबीआई पे रखा गया था, तो अगर हम जैसे बात करते हैं रिवर्स रेपो रेट की, जो एक्सेस पैसा है कमर्शियल बैंक्स के पास वो आरबीआई में पार्क करते हैं, आरबीआई इंटरेस्ट देता है, अ, बैंकों को, ठीक है। अब यहाँ पे कोलेटरल भी आ जाता है, यहाँ पे आरबीआई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी देता है बैंकों को, तो यहाँ पे आरबीआई को कोई कोलेटरल देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। So this will be a win win situation for both the banks as well as the RBI, ठीक है। तो SDF is also a financial stability tool in addition to its role in liquidity management. देखिए इसको ध्यान से पढ़िएगा बिकॉज प्रीलिम्स पास में है, हो सकता है इसको लेके उसको इस, इस टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपको आ जाए, ठीक है। SDF will replace the fixed rate reverse repo as the floor of the liquidity adjustment facility corridor. Marginal दो फैसिलिटीज हैं, एक मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी है और एक स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी है। ये दोनों अवेलेबल रहेंगी throughout the, throughout the year, all days of the week, 24/7 रहेगा ये।
Interest rate of the SDF has been fixed at 3.75%, which is 40 basis point more than the reverse repo rate. तो जैसे मैंने आपको भी बोला, it is a win win for both the central bank and the commercial banks, because attractive होगा कमर्शियल बैंक्स के लिए। देखिए पहली बात तो रिवर्स रेपो रेट में जब ज़्यादा जो कैश है जो कमर्शियल बैंक्स के पास है वो आरबीआई में पार्क करते हैं, तो उससे 40 बेसिस पॉइंट ज़्यादा इंटरेस्ट कमर्शियल बैंक्स को मिलेगा फ्रॉम दी आरबीआई। तो एक विन विन सिचुएशन है और आरबीआई को भी कोलेटरल देने की जरूरत नहीं है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज देने की जरूरत नहीं है। चलिए now how can the banks avail this facility? देखिए एसडीएफ जो है this is currently available as an overnight facility, जहां पे बैंक्स जो हैं they can engage in transaction throughout the overnight SDF facility. तो ये जो फैसिलिटी अवेलेबल रहेगी ये शाम को साढ़े पांच बजे से लेके रात को, अ, 11:59 तक अवेलेबल रहेगी in all days including Sundays and also the holidays. Banks can use the central bank's electronic portal, that is the e-Kuber. तो ये मेरे नाम से ही है, तो आपको याद रहेगा कि सेंट्रल बैंक का जो इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल है उसका नाम ई कुबेर है, ठीक है। The scheme is effective as of April 8 2022। जो आइडिया था अबाउट दी एसडीएफ ये पहली बार ओरिजिनेट किया गया था, पहली बार इस बात का जो प्रपोजल दिया गया था monetary policy committee led by Urjit Patel. उस टाइम पे उर्जित पटेल जो थे डेप्यूटी गवर्नर थे सेंट्रल बैंक के, तो उर्जित पटेल गवर्नर भी रह चुके हैं आरबीआई के पीछे, ठीक है। Urjit Patel committee came up with the idea of a collateral free facility during the time of 2005-2008, जहां पे लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस था, इंडिया की अगर हम बात करें वहां पे इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा थी इंडिया में, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के चलते there was a surge in liquidity in most of the developing economies as well. Now that left the central bank short of a collateral. तो इस करके ये जो आइडिया था बहुत लंबे अरसे से उर्जित पटेल ने इस बात का सजेशन दिया, सजेशन दिया था, जिसको 2018 में अमेंड किया गया, जो आरबीआई का जो बैंकिंग एक्ट है उसमें अमेंडमेंट किया गया और अब इसको इंट्रोड्यूस किया गया 2022 में। चलिए दोस्तों आज का लास्ट जो एडिटोरियल रहेगा वो रहेगा एक्सप्लेन सेक्शन में से हिंदू के। Why is India looking to boost wheat exports? देखिए अभी जो रशिया का इन्वेजन यूक्रेन में चल रहा है, it's the eighth week Russia Ukraine के क्राइसिस की अगर हम बात करें तो बहुत सारे सैंक्शंस रशिया के ऊपर लगाए जा रहे हैं। रशिया बहुत ज़्यादा वीट प्रोड्यूस करता है, यूक्रेन भी बहुत ज़्यादा वीट प्रोड्यूस करता है। अब उसके चलते क्या हो रहा है, <coughs> बिकॉज सैंक्शंस लगाने के चलते और ये जो क्राइसिस के चलते बहुत सारे जो एक्सपोर्ट्स हैं जो कि पहले ब्लैक सी से जाते थे वो अब नहीं जा पा रहे हैं। Now this has impacted the food security in many countries, specially the countries in Africa, East Africa and West Asia. तो यहाँ पे मौका इंडिया के पास है। देखिए वीट प्रोडक्शन की बात करें तो आज हमारी बहुत बम्पर वीट प्रोडक्शन होती है, राइस वीट प्रोडक्शन हम बहुत ज़्यादा करते हैं, ठीक है। इनफैक्ट दो ही क्रॉप्स हैं, अक्सर इस बात पे क्रिटिसाइज भी किया जाता है कि हम दो ही क्रॉप्स के ऊपर इतना एम्फेसाइज क्यों करते हैं, हम डाइवर्सिफिकेशन क्यों नहीं करते हैं, ठीक है। नाउ अभी recently Egypt, one of the largest importers of wheat, now that has, now Egypt has agreed, agreed to source wheat from India. तो status of India's wheat exports की अगर हम बात करें, देखिए जो वीट एक्सपोर्ट्स हैं पिछले एक साल में, अगर हम 2021-22 के फाइनेंशियल ईयर की बात करें, was around about 8 million tons. This is 4 times ज्यादा than the 2 million tons in the previous year, यानी कि 2020-21 से 4 गुना ज्यादा एक्सपोर्ट हमने वीट किया है 2021-22 में। और इस 2022 से इसका जो फिस्कल चल रहा है तो एक्सपेक्टेड है कि जो वीट है हम 10 मिलियन टन एक्सपोर्ट करेंगे, which will be worth 3 billion dollars, because बहुत सारा वीट हमारे फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया में सड़ रहा है, रॉट कर रहा है, इतनी ओवर प्रोडक्शन होगी है वीट की, इतनी ओवर प्रोडक्शन राइस की हो रही है। सो इट्स गुड दैट हमारे पास और मार्केट्स हैं जो कि अब्जॉर्ब कर सकते हैं, जो कि अब्जॉर्ब कर सकते हैं जो एक्सेस वीट हम प्रोड्यूस कर रहे हैं। ठीक है, देखिए अगर ग्लोबली बात करें, Russia is the market leader for the wheat exports. Almost जो रशिया का ग्लोबल शेयर है वीट एक्सपोर्ट्स में 15% है। यूक्रेन भी एक बहुत मेजर प्रोड्यूसर है, ठीक है, ज्योग्राफिकल कंडीशंस फेवर, फेवरेबल है रशिया में, यूक्रेन में कि क्रॉप ज़्यादा ग्रो किया जाता है। India expects to produce 112 million tons of wheat in the current season. और अगर हम अपने फूड सिक्योरिटी प्रोग्राम की बात करें, अगर 112 मिलियन टन्स ऑफ वीट हम प्रोड्यूस कर रहे हैं, हमारी जो फूड सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट है वो 24-25 मिलियन टन्स में पूरी हो जाती है। Which new markets are expected to buy from India? तो apart from Egypt and Jordan की अगर हम बात करें, countries in East Africa are also likely to source this food grain from India. India has also sent out dossier to over 20 countries और बातचीत अभी चल रही है कि कैसे एट डिफरेंट लेवल्स इन कंट्रीज के साथ इस मुद्दे को और एक्सपेडाइट किया जा सकता है, कैसे वीट एक्सपोर्ट्स यहाँ पे भी किए जा सकते हैं। द एम, अभी बीच में जो एक प्रॉब्लम आ रही है वो आ रही है, बहुत सारी कंट्रीज कह रही हैं कि जी पेस्ट रिस्क एनालिसिस जो है वीट का वो आप कंप्लीट करके हमको दीजिए। ठीक है, इन सब कंट्रीज की बहुत मेजर रिक्वायरमेंट है कि वीट का जब तक पेस्ट रिस्क एनालिसिस नहीं कंप्लीट होता तब तक हम इंडिया से इंपोर्ट वीट नहीं करेंगे। ठीक है, खास करके वो कंट्री जिन्होंने पहले इंडिया से वीट इंपोर्ट नहीं करा था उनके लिए ये बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट है कि इंडिया वीट का पेस्ट रिस्क एनालिसिस जरूर करे। तो अगर प्राइसेस अभी भी वीट प्राइसेस कॉम्पिटिटिव रही, अगर जियोपॉलिटिकल और वेदर कंडीशंस हमारे फेवर में रहे तो स्कोप अच्छा है, ठीक है, कि वीट हम और एक्सपोर्ट कर सकते हैं। Already we have won the confidence of markets of countries like Sri Lanka and Bangladesh. चलिए दोस्तों, जाने से पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ये 2021 में आया था। With reference to furnace oil consider the following statements. Number one, it is a product of oil refineries. Number two, some industries use it to generate power. Number three, its use causes sulfur emissions into environment. तो इसमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है आपने बताना है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। और जाने से पहले क्वेश्चन फ्रॉम एडिटोरियल्स, तो पहला आप, आपके पास क्वेश्चन ये है, what do you understand by debt trap diplomacy of China? एक पार्ट है क्वेश्चन का। दूसरा है enumerate its implications in South Asia, 250 शब्दों में। और सेकंड ऑप्शन ये है, do you think that India needs to recalibrate its policy towards Pakistan in the wake of a new civilian leadership? आपको क्या लगता है? अपने आंसर को सब्सटैंशिएट करिए विद आर्ग्यूमेंट्स 250 शब्दों में। चलिए सो दोस्तों, ये था आज का एनालिसिस। मिलेंगे कल और एनालिसिस के साथ। तो अब अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। थैंक यू सो मच। जय हिंद।